नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को प्रवर्तन निदेशालय की ओर से समन मिलने के बाद आम आदमी पार्टी लगातार बीजेपी पर हमलावर है। आप नेता और सांसद राघव चड्ढा ने कहा कि बीजेपी अरविंद केजरीवाल को जेल में डालकर दिल्ली की सात सीटें अपनी जेब में रखना चाहती है। उन्होंने कहा कि अब अगला नंबर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का होगा। उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन के बाद बिहार के आरजेडी के तेजस्वी यादव को अरेस्ट किया जाएगा। राघव ने कहा कि ये सिलसिला यहीं नहीं थमेगा, क्योंकि इसके बाद पश्चिम बंगाल में mamtabanerjee और अभिषेक बनर्जी की गिरफ्तारी होगी। फिर केरल में भाजपा मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन अरेस्ट होंगे। फिर तमिलनाडु में स्टालिन की गिरफ्तारी होगी। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे और शरद पवार के दल के नेताओं की गिरफ्तारी होगी। उन्होंने कहा कि इन राज्यों में टॉप नेताओं की गिरफ्तारी कर बीजेपी लोकसभा की सीटें जीतना चाहती है। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल को नोटिस मिला है, आगे का प्लान जल्द ही बताएंगे। उन्होंने कहा कि अगर राजनीतिक दलों और विपक्षी नेताओं को इस तरह से गिरफ्तार किया गया तो इससे लोकतंत्र की नींव हिल जाएगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी को हार का डर सता रहा है। बीजेपी अगर रेस में अकेली दौड़ेगी तो स्वाभाविक रूप से वो चुनाव जीत जाएगी। उन्होंने कहा कि विपक्षी गठबंधन के टॉप लीडर्स को जेल में डाला जाएगा। राघव ने कहा कि बीजेपी इस तरह से राज्यों में लोकसभा की सीटें जीतना चाहती है। राघव चड्ढा ने कहा कि अगर इंडिया गठबंधन का एक भी प्रत्याशी चुनाव लड़ता है तो बीजेपी की सीटें कम होती है। ऐसे में बीजेपी को हार का डर सताने लगता है। इसलिए बीजेपी विपक्षी गठबंधन के टॉप लीडर्स को जेल में डाल रही है, क्योंकि कोई नेता जेल में होगा तो वो चुनाव नहीं लड़ पाएगा और कोर्ट कचहरी के चक्कर काटता रह जाएगा, पार्टी कैसे चलाएगा। उन्होंने कहा कि इसी योजना के तहत बीजेपी केजरीवाल को अरेस्ट करने जा रही है। आप सांसद ने कहा कि बीजेपी की अगली नजर चौदह लोकसभा सीटों वाले राज्य झारखंड पर है, क्योंकि बीजेपी की इन सभी सीटों पर हालत खराब है। ऐसे में वह हेमंत सोरेन को अरेस्ट करेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।